दोस्तों, कभी आपने चार wire वाले capacitor को देखा है? अगर नहीं देखा है तो इस वीडियो में देख लो, हो सकता है काफ़ी लोगों ने देखा भी हो। ये capacitor कहाँ पे इस्तेमाल किया जाता है और इस capacitor के बेनिफिट्स क्या हैं और इस capacitor के wiring को कैसे हम पहचान सकते हैं कि कौन सा wire कहाँ पे लगा है, और, और भी कुछ इसके बारे में हम जानेंगे, इसको टेस्ट करना सीखेंगे, तो इस वीडियो को देख लेना। लोगों ने एक capacitor पहले भी देखा है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। अब यहाँ पर दो capacitor मेरे पास हैं। इन capacitor के ऊपर कुछ यहाँ पर, अ, इसके वैल्यूज लिखी रहती है, इसकी कोडिंग लिखी रहती है। और ये capacitor सबसे पहले बताऊँ तो पाया कहाँ पर जाता है। ये capacitor वॉशिंग मशीन के अंदर ज़्यादातर देखने के लिए मिलता है। वॉशिंग मशीन में आपको पता है कि दो मोटर इस्तेमाल करी जाती हैं, एक कपड़े धोने वाले सेक्शन में और एक कपड़े सुखाने वाले सेक्शन में, जहाँ पर कपड़े को निथारा जाता है। दो मोटर जो लगती हैं वो अलग-अलग वाट की, अलग-अलग पावर की होती हैं। दोनों को चलाने के लिए आपको पता है मोटर में capacitor का इस्तेमाल किया जाता है, तो दोनों को चलाने के लिए capacitor लगाए जाते हैं। अब वहाँ पर भाई आपको बता दूं, दो मोटर के लिए दो capacitor ना लगाने के बजाय दो मोटर के लिए एक capacitor कंपनी के द्वारा बनाया गया, ताकि एक ही capacitor से हमारी दो मोटर चल सके। लेकिन इसमें, अ, अंतर क्या है कि दो capacitor की जगह हम एक capacitor लगाएं तो एक capacitor के अंदर ही ऐसा फंक्शन दिया जाता है कि वो दो वैल्यू बाहर को देता है। तो यहाँ पर चार wire का यही काम है, एक wire, एक पेयर एक capacitor का और एक पेयर एक capacitor का। इस एक capacitor के अंदर दो वैल्यू की capacitor होती है, भाई दिखती नहीं है लेकिन होती है। अगर आप इसके ढक्कन को खोलें भी तो आपको नहीं दिखेगी। तो यहाँ पर पैक्ड है पूरा, तो इसके अंदर दो capacitor होती है। इस तरीके से इस capacitor को डिजाइन किया जाता है कि इसके अंदर दो वैल्यू की capacitor होती है। तो दो जो wire होती हैं वो एक capacitor की होती है, दो wire एक capacitor की होती है। इसके ऊपर साफ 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 लिखा भी है, जैसा कि आपको आप दिख रहा है। ऊपर वाली लाइन को छोड़ देंगे, नीचे वाली लाइन पे देखेंगे रेड और येलो। रेड येलो है हमारी बारह माइक्रोफैरेड की। रेड और येलो का जो पेयर है वो बारह माइक्रोफैरेड का है। ये रेड और येलो को हम अलग कर लेते हैं। ये जो पेयर है वो बारह माइक्रोफैरेड की capacitor का पेयर है, और नीचे वाला व्हाइट और ग्रे का जो पेयर है वो पाँच माइक्रोफैरेड का पेयर है। यानी कि इसमें ये दो पेयर हमारे बारह माइक्रोफैरेड के और ये दो हमारे पाँच माइक्रोफैरेड के, अलग-अलग यहाँ पर capacitor के कनेक्शन यहाँ पर दिए गए हैं। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ बता दूं, फिर भी आपके वॉशिंग मशीन के अंदर capacitor ख़राब हो जाता है तो आप वहाँ पर अलग से, अलग से वैल्यू का capacitor लगा सकते हैं। अब यहाँ पर दो अलग-अलग वैल्यू के जहाँ पर capacitor है वो आपके कहाँ पे लगते हैं। यहाँ पर जो बारह माइक्रोफैरेड वाला पेयर है वो आपका कपड़े धोने वाले मोटर में लगता है और कपड़े सुखाने वाले में पाँच माइक्रोफैरेड का लगता है। जो कम माइक्रोफैरेड का होगा वो कपड़े सुखाने वाली मोटर पे होगा, क्योंकि धोते समय जो मोटर इस्तेमाल करी जाती है उसमें ज़्यादा पावर होनी चाहिए ताकि वो कपड़े को सही से, मोटर को सही से घुमा सके, मशीन को सही से घुमा सके। तो जो ज़्यादा माइक्रोफैरेड का होगा वो कपड़े वाले सेक्शन में रहेगा। अगर के लिए कपड़े सुखाने वाले सेक्शन की मोटर काम नहीं कर रही है और capacitor में प्रॉब्लम आ रही है तो वहाँ पर आप अलग से एक capacitor लगा सकते हैं। तो आप क्या करेंगे, मोटर से ज़्यादा माइक्रोफैरेड वाला जो पेयर होगा उसकी capacitor के wire को कट कर लेंगे और वहाँ पर आप अगर चार तार वाला नहीं लगाना चाहते हो तो 12 माइक्रोफैरेड का अलग से capacitor खरीद के लगा सकते हैं। 12 माइक्रोफैरेड का अलग से लगा। अगर कपड़े धो सुखाने वाली मोटर काम नहीं कर रही है, capacitor की प्रॉब्लम है, तो वहाँ पर आप अलग से चार से पाँच माइक्रोफैरेड तक की मोटर लगा सकते हैं। चूँकि आपको बता दूं दो capacitor अलग अलग लेते हैं तो वो महंगी पड़ जाती है, लेकिन ये capacitor एक ही एक के ही प्राइस में पड़ जाती है, इसीलिए यहाँ पर एक capacitor को मैन्युफैक्चर किया जाता है और एक ही capacitor दो मोटर चलाई जाती है। इस तरीके से इसमें फंक्शन दिया जाता है। हो सकता है वीडियो थोड़ा सा लंबी हो, लेकिन थोड़ा सा तरीके से आपको सिखा रहा हूँ। तो इसके हमने wire के पेयर को अभी आपको मैं टेस्ट करना भी सिखाऊंगा। अब यहाँ पर इसके पेयर को हम फाइंड करेंगे। यहाँ पर कुछ लिखा नहीं है, यहाँ यहाँ पर भी कुछ भी नहीं लिखा है, बस यहाँ पर इतना सा लिखा है 11 प्लस छः माइक्रोफैरेड, यानी कि एक पेयर इसका 11 माइक्रोफैरेड का है, एक पेयर हमारा 6 माइक्रोफैरेड का है। अब कौन सी कौन सा पेयर है कैसे फाइंड करें, तो यहाँ पर इन्होंने इंडिकेट भी किया है 11, देखिए 11 माइक्रोफैरेड का ये ये वाला जो पेयर है वो 11 माइक्रोफैरेड का है, ये दोनों पेयर हैं वो 11 माइक्रोफैरेड के हैं, ये वाले पेयर, ये वाले पेयर और ये वाले पेयर हमारे 6 माइक्रोफैरेड के। इन्होंने यहाँ पर इंडिकेट किया हुआ है 11 और 6 का ये अलग अलग पेयर है, इसलिए आप यहाँ पर इन दोनों पेयर को ना उठा के इस तरीके से उठाएंगे क्योंकि यहाँ पर इंडिकेट उन्होंने किया हुआ है। अब आपको मैं चेक करना बताऊंगा। अब यहाँ पर जो 11 माइक्रोफैरेड का होगा वो कपड़े धोने वाले में इस्तेमाल किया जाएगा। अब चलिए मैं चेक करता हूँ। यहाँ पर एक मल्टीमीटर सिर्फ capacitor को टेस्ट करने के लिए मैंने खरीदा हुआ है। पावर ऑन करते हैं और उसको 20 माइक्रोफैरेड पर सेट करते हैं। देखिए यहाँ पर कितना दिखा रहा है, 5.88 माइक्रोफैरेड बता रहे हैं कि ये जो पेयर हमारा 6 माइक्रोफैरेड वाला है, पूरा 6 माइक्रोफैरेड नहीं दिखा रहा बट 6 तक ये टच हो जा रहा है, 5.8 के समथिंग ये पहुंच जा रहे हैं कि ये पेयर हमारा 6 माइक्रोफैरेड वाला है। ये जो पेयर है हमारा ये वॉशिंग मशीन की कपड़े सुखाने वाली मोटर पे ये पेयर लगेगा। अब यहाँ पर दूसरे पेयर की बात करें तो चलिए इसको भी टेस्ट करते हैं। ये हमारा 9.878 माइक्रोफैरेड के समथिंग जा रहा है, यानी कि ये 10 माइक्रोफैरेड की इसकी वैल्यू बता रही है। और यहाँ पर लिखा हुआ है बारह माइक्रो ग्यारह माइक्रोफैरेड, यानी कि अभी वीक नहीं है, अभी ये काम कर जाएगा, नो प्रॉब्लम। तो यहाँ पर ये 11 माइक्रोफैरेड वाला पेयर है। इस तरीके से हमने इसको चेक भी कर लिया और इसका पेयर भी फाइंड कर लिया है। और यहाँ पर लिखा है, जैसे कि इसमें लिखा था इन दोनों का पेयर था, तो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ये हमारा 4.92 यानी कि ये पाँच माइक्रोफेरेड वाला पेयर है, यानी कि ब्लैक ग्रे, जी हाँ ब्लैक ग्रे पाँच माइक्रोफेरेड का दिखा रहा है, बिल्कुल सही है। और रेड और येलो का हमारा, देखिए रेड और येलो का हमारा कितना माइक्रोफेरेड का है, यहाँ पर शो नहीं कर रहा है रेड एंड येलो, ये बारह माइक्रोफेरेड का लेकिन शो नहीं कर रहा। हाँ ये capacitor ख़राब है, इसका ये रेड और येलो वाला ये वाला पेयर ख़राब है। तो अगर आपका यहाँ पर ये दोनों ख़राब है तो क्या आप capacitor को फेंक देंगे? नहीं दोस्तों, यहाँ पर ये दोनों आपके सही सलामत हैं, तो इन दोनों से पाँच माइक्रोफेरेड आ सकते हैं। तो ये लास्ट माइक्रोफेरेड ये आउटपुट ये दोनों wire कर रहे हैं, तो आप पाँच माइक्रो के capacitor की तरह यूज कर सकते हैं। बाकी इन दोनों को कट कर लीजिए, ये बिल्कुल डेड हो चुका है ये वाला साइड। तो इस तरीके से अगर आपका एक तरफ का भी वर्क नहीं करे तो दूसरी तरफ का अगर वर्क करे तो दूसरी तरफ के वैल्यू आप देख लीजिए, उस हिसाब से आप उसको वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं जहाँ पर उसकी रिक्वायरमेंट हो। तो इस तरीके से टेस्ट किया जा सकता है और इस तरीके से मैंने आपको बता दिया। बाकी अगर इसके बारे में और भी कोई सवाल पूछना चाहते हैं तो बिल्कुल पूछ सकते हैं। नॉर्मल capacitor की टेस्टिंग की वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया है, उसको भी आप ज़रूर देख लेना। ये वीडियो पसंद आया या फिर कुछ भी आपको सीखने मिला हो तो प्यारा सा कमेंट करना और एक छोटा सा लाइक अपनी तरफ से ज़रूर कर लेना। Thank you so much.